Unacademy. Let's crack it.
ias main 2023 GS paper 2 के इंडियन पॉलिटी के एनालिसिस में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। पहला प्रश्न है, संवैधानिक रूप से न्यायिक स्वतंत्रता की गारंटी लोकतंत्र की एक पूर्व शर्त है। Constitutionally guaranteed judicial independence, judicial independence is a prerequisite of democracy. Comment. इस प्रश्न के तीन हिस्से हैं: न्यायिक स्वतंत्रता, लोकतंत्र से न्यायिक स्वतंत्रता का संबंध, भारतीय संविधान के प्रावधान। ये जो तीनों हिस्से हैं, इन तीनों हिस्सों पर बात करनी है, लेकिन सभी पर थोड़ा हमें क्या है, एक सीक्वेंस में बात करनी होगी। इस प्रश्न के आने का एक कारण तो बहुत सामान्य है, क्योंकि ये इंडियन पॉलिटी की एक अंडरस्टैंडिंग से जुड़ा हुआ एक जनरल क्वेश्चन है कि आप डेमोक्रेसी और जुडिशियल इंडिपेंडेंस के बीच में एक कनेक्शन जो है, उस कनेक्शन को आप समझते हैं कि नहीं समझते हैं। लेकिन इसके पीछे कुछ तात्कालिक कारण भी हैं। कुछ महीने पहले भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने एक बहुत बड़ी बात कही थी। उन्होंने कहा था कि भारत की निचली अदालतों पर निचली अदालतों पर कुछ मामलों में हम दबाव महसूस करते हुए देखते हैं, और जमानत के मामले में जो जजेज हैं, जैसे जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जजेज हैं, वो सरकार के अगेंस्ट जाकर किसी भी व्यक्ति की जमानत देने से हिचक रहे हैं, और इसलिए जमानत के बहुत से मामले हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में आ रहे हैं। इजराइल में एक बहुत बड़ा लोगों का विरोध प्रदर्शन सामने आया जब लोगों ने वहां के जजेस के पावर्स को कम करने संबंधी विधेयक के बारे में उनके पास जानकारी आई, और बहुत दिनों तक इस पर लोगों ने बहुत जबरदस्त प्रतिरोध व्यक्त किया। पाकिस्तान में भी जजेस के पावर्स को कम करने से संबंधित एक समीक्षा वहां के सुप्रीम कोर्ट में चल रही है। तो अगर हम अब भारत के संदर्भ में देखें तो जो निचली अदालतों के मामले में जमानत के नहीं देने के जो जजेस के निर्णय है और सारे मामले हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में चला चला आना, ये बताता है कि थोड़ी न्यायिक स्वतंत्रता को लेकर स्थितियां जो हैं वो निचली अदालतों के संदर्भ में थोड़ा सा थोड़ा सा और उस पर मजबूत किए जाने की आवश्यकता है। न्यायिक स्वतंत्रता क्या है? न्यायिक स्वतंत्रता को हम तीन कॉन्टेक्स्ट या दो बड़ी बातों के संदर्भ में देख सकते हैं। न्यायिक स्वतंत्रता का एक मतलब होता है कि जो जुडिशरी है और जो जजेज हैं वो किसी एक्सटर्नल बायस से, किसी भी बाहरी आप ये कह सकते हैं कि पूर्वाग्रह या पक्षपात या दबाव से संचालित और प्रभावित ना हो।
और इंटरनल बायस भी होते हैं। न्यायाधीश के अपनी आ, अपनी एक सोच होती है, तो उस सोच में कोई पक्षपात न हो। तो अगर हम इसको बहुत सिंपली समझें तो न्यायिक स्वतंत्रता का मतलब होता है कि जब कार्यपालिका और विधायिका के विधायिका के द्वारा बिना किसी बाधा के, बिना किसी अवांछित प्रभाव के न्यायपालिका अपना कार्यकरण करती है या कार्यों को पूरा करती है, तो यह न्यायिक स्वतंत्रता का एक पक्ष है। सरकार के विभिन्न अंगों या संस्थाओं के द्वारा या निकायों के द्वारा जब न्यायपालिका के कामकाज में कोई हस्तक्षेप नहीं किया जाता है तो इसे भी न्यायिक स्वतंत्रता का एक बहुत महत्वपूर्ण पक्ष मानते हैं। और जब न्यायाधीश बिना पक्षपात के, बिना भय के, बिना किसी भेदभाव के वादी और प्रतिवादी को, को लेकर उनके मन में किसी भी प्रकार का पक्षपात न हो, किसी भी प्रकार का वो भेदभाव न करना, भेदभाव न कर रहे हो, निष्पक्ष हो वे, इंटरनल कोई बायस न हो, तो ऐसी स्थिति में भी न्यायपालिका की स्वतंत्रता सुनिश्चित सुनिश्चित होगी। तो सबसे पहले इस प्रश्न में न्यायपालिका की स्वतंत्रता के बारे में कि कार्यपालिका और विधायिका उसके कार्यों में, उसके क्षेत्र में बाधा न पहुंचाएं, सरकार के जो अंग हैं, संस्थाएं हैं, वे हस्तक्षेप न करें, और न्यायाधीश आंतरिक रूप में भी बिना किसी भय के, बिना किसी पक्षपात के या किसी बिना भेदभाव के क्या है निर्णय अगर कर रहे हैं, न्याय दे रहे हैं, तो न्यायिक स्वतंत्रता है। न्यायिक स्वतंत्रता के बच्चों कुछ क्या है रीजन होते हैं, हम क्यों न्यायिक स्वतंत्रता की जरूरत महसूस करते हैं। तो न्यायिक स्वतंत्रता के पीछे एक बहुत बड़ा कारण यह होता है कि अगर आप चाहते हैं कि किसी भी सिस्टम में, किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम में व्यक्ति की स्वतंत्रता को इंश्योर करें, तो आपको न्यायिक स्वतंत्रता को, न्यायिक स्वतंत्रता की शर्त को पूरा करना होगा। और भारत में निचली अदालतें जमानत देने के मामले में जो सरकारों के, कार्यपालिकाओं के विरुद्ध जो जाने से कतरा रही हैं, यही वो डेंजर है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हमें आगाह किया कि व्यक्ति की स्वतंत्रता को जमानत पाना व्यक्ति का एक क्या है, व्यक्ति का एक दावा है और कुछ मामलों में वह अधिकार भी है। तो ऐसी स्थिति में अगर जमानतें नहीं दी जाती हैं और वो सारे लोगों को सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट तक दौड़ना पड़ता है, तो ये क्या है, उसकी स्वतंत्रता को कम करने वाली स्थिति है। दूसरी बात यह है कि न्यायिक स्वतंत्रता से सरकारों की दक्षता सुनिश्चित होती है। सरकारें तभी इफिशिएंटली वर्क कर सकती हैं जब कार्यपालिका और विधायिका अलग काम करें, अपने काम करें और न्यायपालिका अपने काम करें। इसके साथ ही न्यायिक स्वतंत्रता की आवश्यकता निरंकुशता से बचाव के लिए भी है। प्राधिकार प्राधिकारों का अनुचित प्रयोग न हो, इससे बचाव के लिए भी है। और न्यायिक स्वतंत्रता का जो आधार है वो शक्तियों के पृथक्करण का सिद्धांत है। शक्तियों के पृथक्करण का सिद्धांत कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका में शक्तियों का बंटवारा करता है और शक्तियों का बंटवारा करके वो व्यक्ति की स्वतंत्रता को, सरकारों की दक्षता को, निरंकुशता के बचाव से लोगों को सुरक्षित करता है। इस सिद्धांत को संसदीय प्रणाली और अध्यक्षीय प्रणाली दोनों में अपनाया जाता है। संसदीय प्रणाली में विधायिका और कार्यपालिका संरचनात्मक रूप से अलग नहीं होती। जैसे भारत में जो मंत्री हैं वो मंत्री संसद के ही सदस्य होते हैं, तो चाहे वो राज्यसभा के हों या लोकसभा के। इसका मतलब कि विधायिका और कार्यपालिका के बीच में जो हम एक एक सेपरेशन की बात, एक स्ट्रक्चरल सेपरेशन की बात करते हैं, तो ये separation you will not find in parliamentary system. लेकिन न्यायपालिका पार्लियामेंट्री सिस्टम में अलग होती है और कोई भी संसद सदस्य या मंत्री न्यायपालिका में जज नहीं बन सकता। और इसीलिए मैंने बच्चों यहां पर दिखाया है कि संसदीय प्रणाली में न्यायिक स्वतंत्रता दरअसल संरचनात्मक और कामकाजी एक अलगाव के रूप में सुनिश्चित की जाती है। जजेस अलग होते हैं, जजेस अलग होते हैं, न तो वो संसद के हिस्से होते हैं न तो सरकार के हिस्से होते हैं। अध्यक्षीय प्रणाली में भी शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत को अपनाया जाता है, लेकिन संसदीय प्रणाली की तुलना में वहां ज्यादा कठोरता से अपनाया जाता है। जहां संसदीय प्रणाली में जो का, जो संरचनात्मक अलगाव होता है विधायिका और कार्यपालिका के बीच में वो नहीं होता है, वहां अध्यक्षीय प्रणाली में जो संरचनात्मक अलगाव होता है वो विधायिका और कार्यपालिका के बीच में भी होता है। तो न्यायपालिका भी अलग है, विधायिका भी अलग है और कार्यपालिका भी अलग है। इसलिए न्यायिक स्वतंत्रता को गौर से देखा जाए तो शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत से क्या पैदा होती है। अब यह प्रश्न पूरी तरह से खुल गया कि दरअसल लोकतंत्र की पूर्व शर्त क्या है। लोकतंत्र की पूर्व शर्त है कि शक्ति एक जगह पर इकट्ठा न हो, शक्तियों का एकीकरण न हो। शक्तियों के एकीकरण से निरंकुशता की संभावनाएं बनती हैं, शक्तियों के एकीकरण से स्वेच्छाचारिता की संभावनाएं बनती हैं। तो यहां पर आप इस चीज को कॉन्सेप्चुअली क्या है जोड़ सकते हैं कि न्यायिक स्वतंत्रता लोकतंत्र की पूर्व शर्त है, क्योंकि न्यायिक स्वतंत्रता विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच में शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत को क्या करती है, पुष्ट करती है। अब इसके साथ ही बच्चों इसका जो एक अगला डायमेंशन है वो डायमेंशन ये है कि क्या आप जुडिशियल इंडिपेंडेंस को और लोकतंत्र को कनेक्ट करके देख सकते हैं।
और इस कनेक्शन में आप ये बता सकते हैं कि जैसे पानी जिंदगी की पूर्व शर्त है, ऑक्सीजन जिंदगी की पूर्व शर्त है, क्या वैसे ही लोकतंत्र की पूर्व शर्त न्यायिक स्वतंत्रता है? तो यहां पर आप सबसे पहला आर्गुमेंट ये दे सकते हैं कि चाहे संसदीय प्रणाली हो या अध्यक्षीय प्रणाली, दोनों में न्यायपालिका की जो स्वतंत्रता है, न्यायपालिका का संरचनात्मक अलगाव, स्ट्रक्चरल सेपरेशन, स्ट्रक्चरल सेपरेशन और इसके साथ ही फंक्शनल सेपरेशन दोनों अपनाया जाता है। और अगर आप संरचना को भी अलग करते हैं कि जुडिशरी की संरचना अलग होगी, उसका कंपोजिशन अलग होगा, और आप अगर आप फंक्शन को भी अलग करते हैं तो इसका कोई रीजन होगा। और ये रीजन अगर हम न्यायिक स्वतंत्रता के संदर्भ में देखते हैं तो चाहे कोई भी प्रणाली हो, कार्यपालिका के स्वरूप के आधार पर सरकारों की, चाहे वो संसदीय प्रणाली हो या अध्यक्षीय प्रणाली हो, दोनों में न्यायिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित किया जाता है। लोकतंत्र का जो आधार है वो समानता, स्वतंत्रता और लोकप्रिय संप्रभुता है। समानता इसलिए क्योंकि लोकतंत्र में प्रत्येक व्यक्ति राजनीतिक तौर पर बराबर माना जाता है, प्रत्येक व्यक्ति को एक गिना जाता है, एक से अधिक नहीं। इसके साथ ही लोकतंत्र जो है वो व्यक्ति को स्वतंत्रता देता है और व्यक्ति के स्वतंत्रता के मूल्य, अधिकारों और आदर्शों पर लोकतंत्र आधारित है। और लोकतंत्र में शक्तियां लोगों में निहित मानी जाती हैं। अगर लोकतंत्र में अंतिम प्राधिकार का स्रोत जनता है तो इसको लोकप्रिय संप्रभुता कहेंगे। अब इन सिद्धांतों पर, इन मूल्यों पर अगर आंच आती है तो उस आंच को आप कैसे रोक पाएंगे? समानता, स्वतंत्रता और लोकप्रिय सिद्ध-, लोकप्रिय संप्रभुता के सिद्धांत, आदर्श या मूल्य पर अगर कोई विवाद खड़ा होता है, अगर कोई यहां पर उसको सीमित करने का प्रयास होता है तो उसका समाधान न्यायपालिका देती है। इसलिए न्यायपालिका लोकतंत्र की पूर्व शर्त है। कुछ चीजें, कुछ चीजें फाउंडेशन होती हैं, कुछ चीजें आइडियल्स होती हैं जिनको पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हासिल करने की कोशिश करते हैं। लोकतंत्र का आदर्श है न्याय, लोकतंत्र का आदर्श है व्यक्ति की गरिमा, लोकतंत्र का आदर्श है मानववादी जीवन शैली, मानव अधिकारों पर आधारित जीवन शैली। तो लोकतंत्र के इन आदर्शों के पूर्ति के लिए भी लोकतंत्र में जो व्यक्ति की गरिमा का आदर्श है, लोकतंत्र में जो सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक न्याय प्रदान करने का जो आदर्श है, उस आदर्श को हासिल करने के लिए भी न्यायपालिका की आवश्यकता होती है। और जिन देशों में संघात्मक प्रणालियां अपनाई जाती हैं वहां पर न्यायपालिका एक जरूरी शर्त के रूप में काम करती है। संघात्मक प्रणालियां शक्तियों के विभाजन, दो स्तर के सरकारों, इसके साथ ही संघात्मक प्रणालियां लिखित संविधान, स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका, दोहरी पहचान और इसके साथ ही समन्वयात्मक संस्थाओं पर आधारित होती हैं। इन पांचों विशेषताओं में जो स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका है वो ये प्रमाणित करता है कि न्यायिक स्वतंत्रता संघात्मक प्रकार की जो सरकारें होती हैं उनकी एक क्या है, पूर्व शर्त के रूप में काम करती है। और संघात्मक ही नहीं बच्चों, एकात्मक जो सरकारें होती है, जैसे यूके, यूनाइटेड किंगडम, एकात्मक सरकारों में भी पहले जो न्यायिक शक्तियां थीं वो संसद के पास थी। जैसे यूनाइटेड किंगडम को के बारे में आप पढ़ेंगे तो यूनाइटेड किंगडम में जो हाईएस्ट जुडिशरी थी वो हाउस ऑफ लॉर्ड्स की एक कमेटी थी, एक जुडिशियल कमेटी थी। इसका मतलब कि न्यायिक शक्तियां संसद से अलग नहीं की गई हैं, लेकिन ये व्यवस्था पूरी तरह से, पूरी तरह से सफल होती हुई नहीं दिख रही थी। इसलिए 2005 के बाद यूनाइटेड किंगडम जैसे एकात्मक सरकारों के देश में भारत और अमेरिका जैसे सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई। और ये जो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई इस पर यूपीएससी ने पहले भी प्रश्न पूछा। तो हम न्यायिक स्वतंत्रता लोकतंत्र की पूर्व शर्त है, इसके समर्थन में बच्चों पांच कारण दे सकते हैं। पहला कारण है कि संसदीय लोकतंत्र हो या अध्यक्षीय लोकतंत्र की प्रणाली हो, न्यायपालिका के संरचनात्मक अलगाव और कामकाजी अलगाव को सुनिश्चित करने में न्यायिक स्वतंत्रता दी जाती है। और न्यायपालिका हमेशा किस संसदीय और अध्यक्षीय प्रणालियों में विधायिका और कार्यपालिका से अलग होती है। लोकतंत्र के आधार समानता, स्वतंत्रता और लोकप्रिय संप्रभुता के दृष्टि से भी न्यायपालिका की स्वतंत्रता पूर्व शर्त है। लोकतंत्र के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय और व्यक्ति की गरिमा के संदर्भ में भी आदर्श लोकतंत्र के लिए न्यायिक स्वतंत्रता महत्वपूर्ण है। और संघात्मक सरकारों वाले लोकतंत्र में न्यायपालिका पूर्व शर्त होती है। और यहां तक कि एकात्मक सरकारों वाले लोकतंत्र में एक न्यायिक स्वतंत्रता रखने वाला एक अलग से सुप्रीम कोर्ट क्या है, अब पूर्व शर्त के रूप में देखा जा सकता है। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है कि 2005 के बाद ब्रिटेन में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना के लिए कानून बनाया जाना। तो ये बात आप बता देंगे। भारत के संदर्भ में भी हम इस प्रश्न को जोड़ सकते हैं और मैं ये विश्लेषण अगले आने वाले प्रश्नों के कॉन्टेक्स्ट में क्या कर रहा हूं। तो अगर मैं भारत के संदर्भ में न्यायिक स्वतंत्रता की स्थिति को देखूं तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 50 में न्यायिक स्वतंत्रता को व्यक्त किया गया है, क्योंकि कार्यपालिका और न्यायपालिका की शक्तियों को इसमें पृथक्करण करने की बात है। भारत के संविधान में केवल कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच ही शक्तियों के पृथक्करण की बात नहीं है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 121 और 211 में रिस्ट्रिक्ट किया गया है संसद में न्यायाधीशों के आचरण पर चर्चा के लिए 121 में, और 211 में विधानमंडल में न्यायाधीशों के आचरण की चर्चा करने के लिए।
जब तक किसी न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया शुरू न की गई हो तब तक संसद में उन पर चर्चा नहीं हो सकती। इसका मतलब कि संसद और न्यायपालिका के बीच में भी यहां पर भी एक अलगाव, शक्तियों का पृथक्करण क्या किया गया है। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 124 है वो न्यायाधीशों के नियुक्ति के बारे में राष्ट्रपति को शक्तियां देता है। और इसमें बहुत दिलचस्प बात यह है कि राष्ट्रपति को जो शक्तियां दी गई वो भारत जैसे देशों में कोलेजियम की सिफारिश से राष्ट्रपति न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं। लेकिन न्यायिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित करने के क्रम में यह बात याद रखना जरूरी है कि राजनीतिक आधार पर भारत में नियुक्तियां नहीं होती। इसके साथ ही चुनावी लाभ लेने के लिए जजों की नियुक्तियां नहीं होती। इसके साथ ही कोल जब जब कोलेजियम की सिफारिश पर भारत में जजों की नियुक्तियां होती हैं तो न्यायिक स्वतंत्रता के बहुत ही अतिवादी रूप की बात करते हुए हम अक्सर कहते हैं कि भारत दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जहां पर जज ही जज को नियुक्त करते हैं। तो ये अनुच्छेद 124 की जो व्याख्या है, जो फर्स्ट जजेज केस, सेकंड जजेज केस और थर्ड जजेज केस और फोर्थ जजेज केस के माध्यम से आई, उसमें न्यायिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित करने के लिए ही हमने राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग के संविधान संशोधन को हमारे सुप्रीम कोर्ट ने मानने से मना कर दिया और उसने कोलेजियम की व्यवस्था के द्वारा जजों की नियुक्ति के सिद्धांत को अपनाया। इसके साथ ही बच्चों 124 जो है वो कार्यकाल की भी सुरक्षा देता है, क्योंकि जो लोग भारत में कार्यपालिका के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं उन पदों की स्वतंत्रता समाप्त हो जाती है। राज्यपाल के पद की स्वतंत्रता का कम होने का एक कारण उनके कार्यकाल की कोई सुरक्षा नहीं होना और हटाने के तरीके में कार्यपालिका को पूरी तरह से पावर दे देना है। तो भारत में जो जजेस को हटाने के लिए जो संसद की अनुमति या संसद से प्रस्ताव पारित किया जाना जरूरी है, वो भी न्यायिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित करता है। तो अनुच्छेद 50, 121, 211, 124 इनके बारे में आप बात कर लेंगे। इसके साथ ही बच्चों कि 112 जो है वो ये कहता है कि वित्तीय सुरक्षा होगी जजेस को। जजेस जब अपने पद को धारण कर लेंगे तो पद धारण करने के बाद उनके किसी भी तरह की उपलब्धियों में अलाभकारी परिवर्तन नहीं होगा, कटौती प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता, क्योंकि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पर आधारित होते हैं। उच्च न्यायालयों के वेतन और भत्ते राज्य सुरक्षा राज्य संचित निधि पर आधारित होते हैं, लेकिन उनकी जो पेंशन होती है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पर आधारित होती है। तो वित्तीय सुरक्षा भी हम दे रहे हैं, प्रशासनिक व्यय भी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पर आधारित होते हैं। और अनुच्छेद 360 के तहत वित्तीय आपात की परिस्थितियों को छोड़कर न्यायाधीशों को वित्तीय सुरक्षा दी जाती है और यह वित्तीय सुरक्षा भी उनकी स्वतंत्रता को सुनिश्चित करती है। इसके साथ ही कार्य, जो कार्यक्षेत्र है वो कार्यक्षेत्र कम नहीं किया जा सकेगा, पावर घटाया नहीं जा सकेगा। अनुच्छेद 138 सिर्फ ये कहता है कि संसद उच्चतम न्यायालय के उच्चतम न्यायालय के जुरिडिक्शन को बढ़ा सकती है, लेकिन घटाने की बात उसमें नहीं की गई है। इससे भी न्यायिक स्वतंत्रता सुनिश्चित होती है। और न्यायिक स्वतंत्रता से में इंटरनल जो बायसेस हैं जजेस के, उनसे वो दूर रहें। जैसे कोई सुप्रीम कोर्ट के जज किसी अगले रिटायरमेंट के बाद किसी अगले पोस्ट को हासिल करने के लिए सरकार के फेवर में अगर कुछ डिसीजंस देते हैं तो यहां पर हम कह सकते हैं कि ये थोड़ा पक्षपात होगा, ये बायसनेस होगी। और इसीलिए उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को किसी भी न्यायालय में वकालत नहीं करना है, ताकि वे ऐसा न करें कि पिछले अपने कार्यकाल में जजेस जज के कार्यकाल में उसका कोई अनुचित फायदा उठा सकें। और हाई कोर्ट के जजेस को किसी उस कोर्ट में, वो जो कोर्ट है बच्चों, उस कोर्ट में क्या है, उनको किसी भी प्रकार की वकालत के संदर्भ में क्या बात नहीं की गई। जस्ट ए मिनट बच्चों। तो ये जो अनुच्छेद 124 और अनुच्छेद 120 है, आप इसको बता देंगे, आप इसको बता देंगे, जस्ट ए मिनट, ठीक है। इसके बाद बच्चों ये प्रश्न मैंने इस तीनों डायमेंशन में आप लिख सकते हैं, इसको शॉर्ट कर लेना है, लेकिन यहां पर जब एनालिसिस की जाएगी तो थोड़ा सा आपको ज्यादा डायमेंशन बताए जाएंगे। अब इसके साथ ही बच्चों दूसरे प्रश्न पर आते हैं कि निःशुल्क कानूनी सहायता पाने का हकदार कौन है। निःशुल्क कानूनी सहायता के प्रतिपादन में राष्ट्रीय विधि सेवा प्राधिकरण जो नालसा है, नालसा की भूमिका का आकलन कीजिए। Who are entitled to receive free legal aid? Assess the role of the National Legal Service Authority in rendering free legal aid, free legal aid in India. निःशुल्क कानूनी सहायता के हकदार कौन हैं? निःशुल्क कानूनी सहायता भारतीय संविधान की प्रस्तावना में आर्थिक न्याय का जो आर्थिक न्याय का जो मूल्य शामिल किया गया है, उस मूल्य को जमीनी स्तर पर उतारती है। इसके साथ ही भारतीय भारत के संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्वों में अनुच्छेद उनतालीस ए भाग चार में भाग चार में समान न्याय।
और निःशुल्क विधिक सहायता दिए जाने की बात है। कानूनी सहायता किस किस तरह के लोगों को जरूरत होगी? ऐसे लोग जो वंचित हैं, ऐसे लोग जो आर्थिक रूप से बहुत कमजोर हैं और ऐसे लोग जो समाज में हाशिए पर हैं। तो विधिक सेवा प्राधिकरण कानून 1987 में जो बनाया गया, उसकी धारा दो, उसका सेक्शन 12 जो है वो समाज के कमजोर वर्गों को निःशुल्क कानूनी सहायता दिए जाने का प्रावधान करता है। इस कानून में आठ प्रकार के लोगों को निःशुल्क कानूनी सहायता दिए जाने का प्रावधान है। इसमें एससी या एसटी के शेड्यूल्ड कास्ट या शेड्यूल्ड ट्राइब्स के जो सदस्य हैं, अनुच्छेद 23 के तहत बेगार या जो मानव तस्करी से पीड़ित व्यक्ति हैं उनको क्या है, उनको भी निःशुल्क कानूनी सहायता दी जा सकती है। इसके साथ ही महिलाएं या बच्चे बच्चों को, चाहे वो किसी भी तरह के आर्थिक वर्ग से ताल्लुक रखते हैं, उनको निःशुल्क कानूनी सहायता दी जा सकती है। जैसे दिल्ली के फ्रेंड्स कॉलोनी के पॉश इलाके में रहने वाली महिला भी, irrespective of the economic status of that women, उस महिला की चाहे जो भी आर्थिक परिस्थिति हो, इसके बावजूद जो नालसा का सेक्शन, नालसा 87 का सेक्शन 12 है, वो उन उस महिला को भी निःशुल्क कानूनी सहायता देने का हकदार बनाता है, क्योंकि पितृसत्तात्मक समाज में महिलाएं चाहे कितनी भी आर्थिक परिस्थिति में अच्छी हों, उनको भी कई कई बार क्या है, कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। मानसिक तौर पर कोई बीमार है या अन्य रूप में दिव्यांग है, उसे भी निःशुल्क कानूनी सहायता मिलेगी। अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो किसी आपदा से पीड़ित हो गया, किसी प्रकार की जातीय हिंसा से, जाति उत्पीड़न से, बाढ़ से, सूखे से, भूकंप से या किसी औद्योगिक आपदा के हालात से पीड़ित हो गया, तो ऐसे व्यक्ति को भी, ऐसे विक्टिम व्यक्ति को भी निःशुल्क कानूनी सहायता मिल सकती है। एक इंडस्ट्रियल वर्कर को भी, एक औद्योगिक कामगार को भी निःशुल्क कानूनी सहायता मिल सकती है। अगर कोई ह्यूमन ट्रैफिकिंग से ह्यूमन ट्रैफिकिंग के बाद किसी पुलिस कस्टडी में है या किसी भी तरह की कस्टडी में है, अगर कोई जुवेनाइल है जो किसी तरह की अभिरक्षा में कस्टडी में है, कोई मानसिक स्वास्थ्य जिसका ठीक नहीं था उसकी वजह से वो किसी तरह की कस्टडी में है, तो ऐसे सभी कस्टडी में रहने वाले लोगों को भी निःशुल्क कानूनी सहायता मिल सकती है, क्योंकि वो अपना मुकदमा शायद ही कोर्ट में क्या है लड़ सकते हैं। और इसके साथ ही पांच लाख से कम सालाना आय वाले व्यक्ति को निःशुल्क कानूनी सहायता मिलती है। भारत के अलग-अलग राज्यों में इस लिमिट को एक से डेढ़ लाख रुपए के आसपास रखा गया है। तो ये निःशुल्क कानूनी सहायता पाने के आठ तरह के हकदार लोग हैं। इसको अगर कहें तो members of S C S T, women and children, industrial workman, victim of mass disasters, violence, flood, drought, earthquake and industrial disaster. इसके साथ ही disabled person, person in custody, person whose annual income does not exceed five lakh. ये क्या है, निःशुल्क कानूनी सहायता के संदर्भ में बात हुई। इस प्रश्न का जो दूसरा हिस्सा है वो नालसा के रोल को लेकर है। देखिए, रोल पावर से और फंक्शन से प्रभावित हो या जुड़ा होता है। नालसा का एक रोल है कि कमजोर वर्गों को कानूनी सहायता प्रदान करना, जो अभी आपने पढ़ा। लोक अदालतों का गठन करना। लोक अदालतें जो भारत में कोर्ट की जो सिस्टम है, जिसमें वादी प्रतिवादी और जो हम कह सकते हैं कि जो मुख्य धारा की न्यायिक प्रणाली है उससे अलग है। ये वैकल्पिक न्याय के सिद्धांत पर आधारित हैं। यहां पर दोनों पक्ष दोनों पक्ष कोर्ट से बाहर जाकर सेटलमेंट करके किसी विवाद का निराकरण करते हैं। तो लोक अदालतों का गठन कर, करके न्याय पहुंचाना और न्याय पहुंचाने में लोगों का समय बचाना, लोगों का धन बचाना, ये काम भी क्या है नालसा करता है और ये काम बहुत महत्वपूर्ण है। भारत में लोक अदालतों ने न्यायालयों के भार को बहुत कम किया है। तो वैकल्पिक जो अल्टरनेटिव जो डिस्प्यूट रिड्रेसल है उसमें उसकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। और इस पर हाल के वर्षों में रमन्ना साहब जब चीफ जस्टिस हुए उसके बाद से बहुत ज्यादा बल है। इसके साथ ही बच्चों कानूनी साक्षरता, लोग लिटरेट हैं लेकिन लीगली लिटरेट नहीं हैं, तो कानूनी साक्षरता, जागरूकता, अवेयरनेस, तो लीगल अवेयरनेस और लीगल लिटरेसी का प्रसार करना, सामाजिक न्याय के मुकदमों को आगे बढ़ाना। अगर आप गौर करेंगे तो नालसा ने एलजीबीटी का एक मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में लड़ा था, वो इसका क्या है उदाहरण है। 2014 का केस था जिसमें क्या है, और या फिर जो है आप देखेंगे लेस्बियन लोगों का, या भारत में हम ये कह सकते हैं कि जो समलैंगिकता से संबंधित एक बहुत लैंडमार्क डिसीजन आया था, वो दरअसल नालसा ने लड़ा, उसमें एक वो पक्ष था और नालसा ने वो सामाजिक न्याय के लिए वो लड़ाई क्या लड़ी थी। फिर इसके साथ ही बच्चों अगर मान लीजिए लीगल सर्विसेज को प्रोवाइड करने को लेकर विधिक सेवाओं को प्रदान करने के स्तर पर कोई शिकायत है तो शिकायत क्या है नालसा के पास जाएगी। तो इस तरह से राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण की भूमिका सामाजिक न्याय के मुकदमों को आगे बढ़ाने में, कानूनी समानता और जागरूकता के प्रसार करने में, विधिक सेवा से संबंधित शिकायतों की सुनवाई करने में, लोक अदालतों के गठन में और कमजोर वर्गों के फीस जमा करने, कमजोर वर्गों के लिए वकील खड़ा करने, इन सब मामलों में बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये दूसरा प्रश्न हुआ बच्चों। फिर इसके साथ ही बच्चों हम लोग यहां पर आएंगे तीसरे प्रश्न पर कि भारत के जो राज्य हैं भारत के राज्य शहरी स्थानीय निकायों को कार्यात्मक और वित्तीय दोनों रूप से सशक्त बनाने के प्रति अनिच्छुक प्रतीत होते हैं, टिप्पणी कीजिए। क्या प्रश्न है, शानदार प्रश्न है। और यूपीएससी ने पंचायती राज और नगर पालिका पर एक प्रश्न पूछने की जो परंपरा है वो परंपरा जारी रखी है। The states in India seem reluctant to empower urban local bodies both functionally as well as financially. स्थानीय निकाय बच्चों ग्रामीण क्षेत्र में, में होते हैं और शहरी क्षेत्र में भी होते हैं। ग्रामीण क्षेत्र के स्थानीय निकायों को पंचायत कहते हैं और शहरी क्षेत्र में जो पंचायतें हैं उनकी रचनात्मक अवस्था को चौहत्तरवें संविधान संशोधन ने एक आकार दिया। इस तरह से 1687 से जो अर्बन बॉडीज का सिलसिला भारत में शुरू हुआ, नगर पालिकाओं की शुरुआत 1687 मद्रास से होती है, तो चौहत्तरवां संशोधन तक आते आते हमने उसको एक रूपरेखा को बहुत स्पष्ट कर दिया। और नगर पालिका होगी, नगर पंचायत होंगे, नगर निगम होंगे, या नगर पंचायत, नगर पालिका और नगर निगमों नगर निगमों का एक संवैधानिक ढांचा हमने खड़ा कर दिया। फॉर्मेटिव फेज में ये बातें बड़ी उत्साहजनक थी, लेकिन आज अगर हम लोग कॉन्टेम्पोरेरी फेज की बात करें तो एक तस्वीर बनती हुई दिखाई पड़ती है कि चौहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद से लेकर अगर हम उस क्रम को देखें तो लग तीस साल के आसपास होने जा रहा है, लेकिन स्थानीय निकायों को सही मायने में जो राज्य हैं वो पावर का, या वो राज्य जो हैं वो शक्तियों का हस्तांतरण, पावर का डिवोल्यूशन करने की इच्छा नहीं रखते हैं। कारण क्या है, यहां पर इस बात को समझना है। यहां पर बच्चों अगर हम लोग शहरी निकायों की बात करें तो चौहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ बानवे ने अपने फॉर्मेटिव फेज में बहुत बड़ा उसने क्या परिवर्तन किया। दरअसल जो पहले जो परिदृश्य था अर्बन बॉडीज का वो क्या था कि शहरी संस्थाएं भारत में नगरपालिकाएं होती थी, लेकिन वहां पर नौकरशाही के वह अधीन थी, ठीक है। लेकिन चौहत्तरवें संशोधन ने एक उम्मीद जगाई कि धीरे धीरे उसमें चुने हुए प्रतिनिधि, जैसे मेयर नगर निगमों में होते हैं, उन प्रतिनिधियों का एक प्रभाव बढ़ेगा। लेकिन ऐसा क्या हो गया कि कुछ महानगरों को अगर हम छोड़ दें और इंदौर के इंदौर के स्वच्छता सर्वेक्षण में हर साल नंबर वन आने वाले इंदौर के सिविक अर्बन बॉडी को अगर छोड़ दें तो हमें नगर पालिकाओं की स्थिति बहुत अच्छी नहीं लगती है। तो ये परिवर्तन होने के बाद भी एक परिवर्तन तो ये हुआ कि पहले नौकरशाही के अधीन थी चीजें, अब निर्वाचित प्रतिनिधि आ गए। दूसरी बात यहां पर यह है कि अगर हम ध्यान से देखें तो पहले नगर पालिकाओं का जो काम था चौहत्तरवें संशोधन के पहले, वो थोड़ा सीमित था। स्वच्छता के काम को देखना था, पेयजल को देखना था, सीवर की व्यवस्था को देखना था, कुछ पब्लिक वर्क का भी काम उनके जिम्मे था, कुछ सड़कें थी, प्राथमिक शिक्षा, स्वास्थ्य वगैरह उनके जिम्मे था। बारहवीं अनुसूची जो नगर पालिकाओं के कामों की एक लिस्ट देती है, उसमें आप सामाजिक आर्थिक विकास के काम भी पाएंगे, सामाजिक आर्थिक विकास के क्षेत्र में योजनाएं बनाने का काम, दुर्बल वर्गों की रक्षा करने का काम, नगरीय निर्धनता को दूर करने का काम, ये सब इसका मतलब कि नगर पालिकाओं की भूमिका का कार्यक्षेत्र का क्या कर दिया गया, विस्तार कर दिया गया। लेकिन ये केवल कागजों पर रहा, बहुत हद तक इसको जमीनी स्तर पर नहीं उतारा जा सका। तो उसके कारण क्या है? उसका कारण यहां पर यह है कि जो भारत में स्थानीय निकाय हैं उनको सही मायने में पावर डिवोल्यूशन हुआ ही नहीं। भारत में चाहे वो पंचायती राज हो, आर्टिकल 243 जी की लैंग्वेज आप जब पढ़ेंगे और आर्टिकल 243 डब्ल्यू की जब आप लैंग्वेज पढ़ेंगे जिसमें डिवोल्यूशन ऑफ पावर की बात की गई है, उसमें वो पावर एक तो डिवोल्यूशन सशर्त है और दूसरी बात है कि वहां पर राज्य के ऊपर छोड़ दिया गया है। तो राज्यों के ऊपर जो ये शक्तियों के हस्तांतरण की जिम्मेदारी छोड़ी गई थी, राज, राज्यों ने वो जिम्मेदारी पूरी की ही नहीं। और इसका एक दिलचस्प उदाहरण मैं आपको बताता हूं। ये जो उदाहरण है आप इसको ऐसे समझ सकेंगे कि कर्नाटक में एक बार एक विवाद खड़ा हुआ। कर्नाटक में विवाद ये था कि कर्नाटक में बेंगलुरु में जो नगर पालिका थी, जो नगर निगम था, वो नगर निगम विकास के कार्यों के संदर्भ में अपना क्लेम कर रहा था कि विकास से संबंधित कार्य भी उसके जिम्मे आएंगे। ये मामला कर्नाटक के हाई कोर्ट में गया और कर्नाटक हाई कोर्ट ने कर बेंगलुरु विकास प्राधिकरण के पक्ष में निर्णय दिया और नगर जो निगम था उस नगर निगम को यहां पर ये मान लिया कि नगर निगम के पास ऐसे पावर्स नहीं हैं। ऐसा क्यों हुआ? इस फैसले को बोंदू रामास्वामी वर्सेस कर्नाटक राज्य 2010 का निर्णय कहते हैं। मदन मोहन पुंछी आयोग जो केंद्र राज्य संबंधों पर गठित हुआ गठित हुआ एक आयोग था जिसने 2010 में रिपोर्ट दी, उसने अर्बन लोकल बॉडीज पर और रूरल लोकल जो बॉडीज थी पंचायती राज, उन दोनों पर एक रिपोर्ट दिया और उसने ये कहा, मतलब जो मदन मोहन पुंछी आयोग था उसने ये कहा कि जो संविधान संशोधन करके जो पावर डिवोल्यूशन जो था उसके प्रावधान ही क्या है, कमजोर थे। और इसमें आप देखेंगे कि बेंगलुरु शहर की नगरीय योजना को बेंगलुरु नगर निगम से लेकर विकास प्राधिकरण को दे दिया गया। जैसे आप समझें कि दिल्ली में नगर निगम भी है और दिल्ली विकास प्राधिकरण डीडीए भी है, तो यहां पर नगर निगम को कोई काम न देकर विकास प्राधिकरण को काम दे दें, इसका मतलब नगर निगम तो अपने आप कमजोर हो जाएगा ना। इसका मतलब कि नगर निगम को सही मायने में आप पावर दे ही नहीं रहे हैं। और यह चीज बहुत, आप ये कहेंगे कि केवल केवल एक राज्य से संबंधित परिघटना नहीं थी, ये अनेक राज्यों से संबंधित क्या परिघटना थी। और इसी तरह की चीज जो है पंचायती राज के बारे में भी हुई। जब आप भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 जी को पढ़ेंगे तो उसमें पंचायतों को सामाजिक आर्थिक न्याय की स्कीमों को बनाने और उनको लागू करने की शक्तियां दी गई हैं। और 11वीं अनुसूची में पंचायतों को और 12वीं अनुसूची में नगर पालिकाओं के विषय क्षेत्र दिए गए हैं। लेकिन सही मायने में ये जो आर्टिकल था जो पंचायतों से संबंधित 243 जी था और जो नगर पालिकाओं से संबंधित जो आर्टिकल था 243W, ये आर्टिकल जो है इसको सही रूप में राज्य नहीं लागू करने के इच्छुक हैं, क्योंकि इससे उनको लगता है कि एक पैरेलल पावर स्ट्रक्चर बन जाएगा। और इसीलिए मदन मोहन पुंछी आयोग को यह बात कहनी पड़ी कि संविधान संशोधन किया जाए और 243 जी जो पंचायतों के सामाजिक आर्थिक न्याय के लिए स्कीमें बनाने और लागू करने की शक्ति पंचायतों को देता है, एंड 243W जो नगर पालिकाओं को सामाजिक आर्थिक न्याय की स्कीमें बनाने और लागू करने की शक्तियां देता है, उसको इनेबलिंग प्रोविजन के बजाय कंपलसरी प्रोविजन में बदला जाए। तो राज्य राज्यों ने सही मामले में डिवोल्यूशन किया ही नहीं। इसलिए हमारे जो शहरी स्थानीय निकाय हैं उनकी चुनौतियां चार प्रकार की हैं। संरचनात्मक या कार्यात्मक चुनौती है, स्ट्रक्चरल है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है, फंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स है और सोशल प्रॉब्लम्स हैं। प्रश्न में दो ही चीजों का डिस्कशन है और वो दो चीजों का कौन सा डिस्कशन है? वो है कार्यात्मक और वित्तीय। तो सही मायने में बच्चों डिवोल्यूशन ऑफ पावर हुआ ही नहीं, न तो पंचायतों को न तो नगर पालिकाओं को। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि अगर हम नगर पालिकाओं के शहरी स्थानीय निकायों की बात करें तो आर्टिकल 243W कहता क्या है? 243W ये कहता है कि राज्य विधानमंडल विधि द्वारा नगर पालिकाओं को ऐसी शक्तियां प्रदान कर सकेंगे जो उन्हें स्वायत्त शासन की संस्थाओं के रूप में काम करने में समर्थ बनाने के लिए आवश्यक हो। मैं ऐसा कर सकूंगा और मुझे ऐसा करना होगा, दोनों में बहुत अंतर है। इसलिए बोंदू रामस्वामी और गाजियाबाद बनाम उत्तर प्रदेश, एक नगर पालिका से संबंधित मामला था, दूसरा पंचायतों से संबंधित मामला था। इसमें भारत के न्यायालयों ने कहा, हाई कोर्ट्स ने कहा कि ये केवल इनेबलिंग प्रोविजन है, ये एक मूल रूप में शक्ति को बांटने वाला कोई मैंडेटरी या कंपलसरी किस्म का प्रयोजन नहीं है, इसलिए संविधान संशोधन करना पड़ेगा। संविधान संशोधन करके जो पंचायतों और नगर पालिकाओं को 243G और 243W में जो पावर्स दिए गए हैं उनको प्रिसाइज ट्रांसफर के रूप में बदला जाए, इन पावर्स को और क्या है प्रिसाइज किया जाए। ये इम्प्रिसाइज ट्रांसफर था और इसके साथ ही कंडीशनल ट्रांसफर था। राज्य विधान मंडल के ऊपर आपने छोड़ दिया, ये ट्रांसफर कंडीशनल था और उन्होंने, उनकी इच्छा नहीं थी, क्योंकि कोई भी, कोई भी मुख्यमंत्री, अगर सिंपल भाषा में बात करें, कोई भी मुख्यमंत्री या कोई भी अपने पावर को कम करने वाले प्रावधानों के रूप में भविष्य को ध्यान में रखकर सिस्टम मेकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत कोई सहजता से क्या है अपने पावर को नहीं छोड़ेगा। तो ये बात यहां पर हुई। और ये काम उन्होंने किया कैसे, कैसे हम ये सिद्ध करेंगे कि राज्य अनिच्छुक प्रतीत होते हैं? तो राज्यों ने क्या किया बच्चों, राज्यों ने एक क्या है पूरा समानांतर निकाय खड़ा कर दिया। आप सोचिए जैसे हम लोग दिल्ली में हैं तो दिल्ली जल बोर्ड है जो पेयजल सप्लाई करता है और दिल्ली नगर निगम है। आखिर दिल्ली नगर निगम को संवैधानिक दर्जा दिए जाने के बाद दिल्ली जल बोर्ड की जरूरत क्या थी? और अगर सामाजिक आर्थिक विकास की जिम्मेदारी नगर पालिकाओं को हमने दिया तो ऐसी स्थिति में दिल्ली विकास प्राधिकरण भी, दिल्ली विकास प्राधिकरण कम उम, कम आय के लोगों के, लो इनकम के जो लोग हैं, उन लो इनकम के लोगों के लिए अगर मकान या आवास बनाएगा तो वो भी तो सामाजिक आर्थिक विकास का काम कर रहा है। This is the overlapping. ये जो ओवरलैपिंग थी वो ओवरलैपिंग में ओवरलैपिंग इनको कमजोर करने वाली सिद्ध हुई। और सबसे बड़ी बात है कि जितने भी मुख्यमंत्री हैं, प्रधानमंत्री भी उसमें शामिल हैं, सभी क्या है डेवलपमेंट अथॉरिटीज के थ्रू काम करने में ज्यादा सुविधा महसूस करते हैं और वो स्थानीय निकायों के भी जो काम होते हैं वो डेवलपमेंट अथॉरिटीज को देकर ias अधिकारी को बैठा देते हैं। यहां पर आप देखेंगे स्थानीय निकायों की तरह के समानांतर निकाय बनाकर हमने स्थानीय निकायों को कमजोर कर दिया। हमने डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट अथॉरिटी बनाई और डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट अथॉरिटी ने कुछ उसी तरह से पंचायतों और नगर पालिकाओं का हिस्सा मारा जिस प्रकार से जिस प्रकार से योजना आयोग ने किसी जमाने में वित्त आयोग का रुतबा और वित्त आयोग की हैसियत खत्म कर दिया था। तो DRDA, district rural development authority, अब आप ये कहेंगे स्थानीय निकायों में शहरी निकायों से कैसे जुड़ा हुआ है, तो भाई ऐसा है कि डीपीसी, डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी बनाए जाने का प्रावधान था। डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी जो बनाए जाने का प्रावधान है उसमें शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में, जो दोनों क्षेत्र हैं उन दोनों क्षेत्रों की जिले की योजनाओं को समेकन करने का काम था। और डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट अथॉरिटी ये भले ही रूरल क्षेत्र से संबंधित है, लेकिन जिले के आसपास भी कुछ ऐसे रूरल एरिया होते हैं, जैसे कि कानपुर शहर है तो कानपुर देहात भी है ना, इसी तरह से दिल्ली है तो ट्रांस यमुना के भी इलाके हैं ना, नरेला के आगे का भी इलाका है जिसमें कुछ गांव भी जाते हैं ना। तो इसलिए प्रथम पीढ़ी के जो संगठन थे उन्होंने स्थानीय निकायों के समानांतर निकाय के रूप में काम किया। कितने सोसाइटीज और मिशन बनाए गए, national rural health mission. Rural health mission जब आप बना रहे हैं तो पंचायती राज क्या हो, कमजोर होगा। सर्व शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा अभियान अगर आप चला रहे हैं तो जो प्राथमिक शिक्षा देने का काम या प्राथमिक शिक्षा की जो जिम्मेदारी नगर पालिकाओं से भी हम जोड़ते हैं वो भी कमजोर हुआ। क्यों नहीं हमने नगर पालिकाओं को ही पैसा देकर, फंड देकर उनको सशक्त बनाने की कोशिश की, ऐसा नहीं हुआ। इसके साथ ही प्रोजेक्ट मैनेजमेंट संरचनाएं, जल आपूर्ति से लेकर सिंचाई, वाटरशेड, इन सब पर अगर हम देखें तो हम जल बोर्ड बना लेते हैं, लेकिन नगर पालिका को मजबूत करने की कोशिश नहीं करते। हम इसके साथ ही हाउसिंग बोर्ड बना लेते हैं, लेकिन नगर पालिका को मजबूत करने की कोशिश नहीं करते। फिर इसी तरह से समीक्षा रिव्यू कमेटीज बनाई गई, विकास प्राधिकरण बनाए गए। ये जो समानांतर निकाय थे ये राज्यों की अनिच्छा को सिद्ध करते हैं, राज्य ही नहीं बल्कि केंद्र की अनिच्छा को भी क्या करते हैं, ये सिद्ध करते हैं। शहरी जो स्थानीय निकाय हैं उन निकायों के पास तीन एफ की समस्या है, फंड, फंक्शन और फंक्शनरीज। तो मैंने अभी फंक्शन में स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है, हमने एक ऐसी गाड़ी बना दी जो गाड़ी केंद्र और राज्य की इच्छा से ही तेजी से चल सकती है। दरअसल केंद्र और राज्य मजबूर नहीं है, उनके लिए अनिवार्य नहीं है, और खास तौर पर राज्य विधानमंडल के लिए अनिवार्यता नहीं है। तो we are just doing enabling provisions regarding to the urban local bodies, और इनेबलिंग प्रोविजन और कंपलसरी जो प्रोविजन होता है उसमें फर्क होता है। तो यहां पर वित्तीय शक्तियों के हस्तांतरण की क्या चुनौतियां हैं, मैं थोड़ा सा अगर पीछे जाऊं, तेरहवें वित्त आयोग ने एक बहुत जबरदस्त रिपोर्ट दी थी। तेरहवें वित्त आयोग ने कहा था कि जो स्टेट फाइनेंस कमीशंस होते हैं, जो पंचायती राज और नगर पालिका दोनों के वित्तीय मामलों के लिए सुझाव या सिफारिश करते हैं, उनकी सिफारिशों को बाध्यकारी बनाने जाए के लिए संशोधन किया जाए। स्टेट फाइनेंस कमीशन ये कहते हैं कि राज्य के राजस्व का इतना हिस्सा पंच स्थानीय निकायों को दिया जाए, लेकिन सरकारों की कोई इच्छा ही नहीं, राज्य सरकार की कोई ऐसी इच्छा नहीं, स्टेट फाइनेंस कमीशन कुछ भी कहे। फिर इसके साथ ही जो अर्बन प्लानिंग है वो लोकल बॉडीज को दिया जाना चाहिए, नगर पालिका को दिया जाना चाहिए, ये मांग की जा रही है, सुझाव दिया जा रहा है। और जो रेवेन्यू है, टैक्स रेवेन्यू है, कर राजस्व है, उसका 28% का अंतरित किया जाना चाहिए। यहां बाध्यकारी बनाने की बात, स्थानीय निकायों को ही शहरी नियोजन से जोड़ने की बात, ये सिद्ध करता है कि राज्य वित्त आयोग के सिफारिशों को बाध्यकारी बनाए जाने का सुझाव इस बात को प्रतिपादित करता है कि राज्यों की इच्छा नहीं थी, नहीं है स्थानीय निकायों को मजबूत करने की, इसीलिए तो इस प्रकार की सिफारिशें दी जा रही हैं। तो ये पॉइंट्स आप लिखेंगे और इस तरह से एक समझ बनाएंगे, तब आप अच्छा उत्तर क्या है लिख पाएंगे। यहां पर बच्चों हम लोग फिर अगले कॉन्टेक्स्ट में क्या है, अगले कॉन्टेक्स्ट, अगले प्रश्न पर आते हैं। और ये प्रश्न यहां पर बच्चों ये है कि संसदीय संप्रभुता के प्रति ब्रिटिश एवं भारतीय दृष्टिकोणों की तुलना करें और अंतर बताएं। Compare and contrast the British and Indian approaches to parliamentary sovereignty. UK और इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में और यूएस और इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में यूपीएससी और यूपीपीसीएस दोनों में पॉलिटी में सवाल पूछे गए, और ये सवाल भी एक न्यायिक न्यायपालिका को लेकर कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग ट्रेंड पर सवाल पूछा गया था ias में, उसी सवाल की थीम पर आधारित है। इस सवाल में संसदीय संप्रभुता को सबसे पहले आप डिफाइन कर देंगे कि निरपेक्ष व असीमित शक्ति के सिद्धांत को संप्रभुता कहते हैं। संप्रभुता का जो बंटवारा होता है वो शक्ति के क्षेत्र के आधार पर भी होता है और कार्य क्षेत्र के आधार पर भी होता है। शक्ति के क्षेत्र के आधार पर संप्रभुता कानूनी और लोकप्रिय में बांटी जाती है। There is legal sovereignty as well as popular sovereignty. जो कानूनी संप्रभुता है वो कानून बनाने की सर्वोच्च शक्ति की तरफ संकेत करती है और कानून बनाने की सर्वोच्च शक्ति संसद में होती है, इसलिए इसको संसदीय संप्रभुता भी कहते हैं। और संसदीय संप्रभुता के सिद्धांत को अक्षरशः मानने वाली अगर कोई राजनीतिक प्रणाली है तो वो यूके है। दूसरी तरफ लोकप्रिय संप्रभुता, लोकप्रिय संप्रभुता में जो आंदोलन है, जो धरने हैं, जो प्रदर्शन हैं, उनके सामने कानूनी संप्रभुता को सर झुकाना पड़ता है, संसद को सर झुकाना पड़ता है। इसलिए जब हमारे संविधान की प्रस्तावना में हम भारत के लोग आया, तो विद्वानों ने कहा कि ये लोकप्रिय संप्रभुता को व्यक्त करता है। इसलिए पॉलिटी जो बच्चे पढ़ना शुरू कर रहे हैं और जो पॉलिटी मेंस के लेवल पर पहुंच चुके हैं, पहुंच रहे हैं, उनको सबसे पहले ये बात जाननी चाहिए कि जहां ब्रिटेन में संसदीय संप्रभुता के सिद्धांत को अपनाया गया है, वहां भारत में लोकप्रिय संप्रभुता के सिद्धांत को भी अपनाया गया। संसदीय संप्रभुता को छोड़ा नहीं गया है, लेकिन लोकप्रिय संप्रभुता के साथ उसको मिक्स किया गया है। संप्रभुता को हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के लिहाज से भी प्रयोग करते हैं और डोमेस्टिक मामले में भी प्रयोग करते हैं। घरेलू मामले में संप्रभुता, संप्रभु होने का अर्थ होता है कि एक भूभाग पर बसे हुए जितने भी लोग हैं उन लोगों पर कानून बनाने की सर्वोच्च शक्ति जो होगी वो जिसके पास होगी वो संप्रभु है। इसको आंतरिक संप्रभुता कहते हैं और ये शक्ति राज्य के पास होती है। तो राज्य में एक भूभाग पर बसे हुए लोगों के ऊपर कानून बनाने की सर्वोच्च शक्ति होती है, आज्ञाओं या आदेशों को मनवाने की शक्ति होती है। इसलिए राज्य में भूभाग के साथ साथ सरकारें होती हैं और उन सरकारों को आदेश निर्देश देने की सर्वोच्च शक्ति होती है। इसलिए इस विचार को आंतरिक संप्रभुता कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में जो राज्य का स्थान होता है उसको बाह्य एक्सटर्नल सॉवरेनिटी कहते हैं। तो यहां पर बाहरी जो संप्रभुता है वो बाहरी संप्रभुता का कॉन्टेक्स्ट यहां पर ये है। फिर इसके साथ ही बच्चों ये बताने के बाद आप आएंगे कि संसदीय संप्रभुता के प्रश्न में क्या है, तुलना में विशेष तौर पर अंतर की बात है, तो अंतर पहले बता देंगे और समानताएं उसके बाद लेंगे। संसदीय संप्रभुता का जो सिद्धांत है वो ब्रिटिश दृष्टिकोण में पूरी तरह से शामिल है और ब्रिटेन के महान विद्वान, महान कानूनविद डायसी ने कहा कि ब्रिटिश संसद सर्वशक्तिमान है। डीलोमे ने कहा कि संसद सब कुछ कर सकती है। ऑस्टिन कहते हैं कि संप्रभुता ब्रिटेन में संसदस्थ राजा में, मोनार्क इन पार्लियामेंट में है। That's why we can say, we can arrive at a conclusion that parliamentary sovereignty is the most important principle in British political system. तो यहां पर पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी की बात है। अगर हम भारत की बात करें तो भारत का संविधान लोकप्रिय संप्रभुता के सिद्धांत को भी अपनाता है। प्रस्तावना में हम भारत के लोग संविधान की, संविधान को आत्मार्पित करते हैं। ये सब बातें अंतिम प्राधिकार का स्रोत भारत की जनता है, इसको पुष्ट करती हैं।
जब आंदोलनों के सामने संसद से पारित हुए कानूनों को वापस लेने की जरूरत आ जाए या उस तरह की प्रथाओं में भी हम विश्वास रखें, चाहे वो आ, किस कृषि कानून हो, तीन कृषि कानून हो, या फिर अन्ना हजारे का जो भ्रष्टाचार को रोकने के लिए लोकपाल की मांग का जो आंदोलन था, तो लोकप्रिय संप्रभुता भी भारत में है। एक तो बहुत बड़ा अंतर यह है, ब्रिटेन में संसद सर्वोच्च है। दूसरी बात यहां पर यह है बच्चों कि ब्रिटेन संसदीयवाद को एकात्मक शासन प्रणाली से जोड़ता है। एकात्मक शासन प्रणाली में या पार्लियामेंट्री सिस्टम को यूनिटरी सिस्टम से जोड़ता है और यहां शक्तियों का वो एकीकरण कर रहा है। भारत जो है वो पार्लियामेंट्री सिस्टम को फेडरल सिस्टम से जोड़ता है और वो संसदीय व संघात्मक प्रणाली को मिलाता है। पार्लियामेंट्री सिस्टम को पार्लियामेंट्री सिस्टम को फेडरल सिस्टम से जोड़ने का मतलब है कि हम पार्लियामेंट्री फेडरलिज्म को अपना रहे हैं, इसमें शक्तियों का विभाजन किया जाता है। तो यहां पर पार्लियामेंट्री यूनिटरी सिस्टम है, हमारे देश में पार्लियामेंट्री फेडरल सिस्टम है। यहां पर यहां पर यूनिफिकेशन ऑफ पावर्स हैं, यहां पर क्या है, डिवीजन ऑफ पावर है। यूनिफिकेशन ऑफ पावर और डिवीजन ऑफ पावर में एकात्मक शासन एक तरह एक जगह बनेगा, वहां पर प्रांत जो होंगे, जो इकाइयां होंगी, वो केंद्र की सिर्फ एजेंट होंगी, लेकिन जो संघात्मक शासन होगा वहां पर जो यूनिट्स होंगी, जो इकाइयां होंगी, जो प्रांत होंगी, वो केंद्र से नहीं संविधान से बनेंगी। तो ये आपको दोनों पॉइंट्स क्या बता देने होंगे। फिर इसके साथ ही बच्चों, जो ब्रिटिश दृष्टिकोण है वो ब्रिटिश दृष्टिकोण अलिखित संविधान होने से वहां पर आप देखेंगे संसद की शक्तियां असीमित हो जाती हैं। अगर संविधान अलिखित है और कानून बनाने की जो सबसे बड़ी संस्था है वो संसद है, तो वहां पर संसद की शक्तियां बढ़ जाएंगी। लेकिन अगर संविधान लिखित है तो संसद की शक्तियां मर्यादित हो जाती हैं और भारत में ऐसा हुआ। संसद की स्थापना संविधान के द्वारा होगी, तो यहां पर भी संविधान संसद को सीमित करेगा। सं, संसद संविधान के विरुद्ध कोई भी कानून नहीं बना सकती, संसद संविधान के बियॉन्ड नहीं जा सकती, तो संसद भारत में सीमित हो जाएगी। डिलोमे ने भले ही कहा होगा कि संसद सब कुछ कर सकती है, लेकिन भारत में संसद सब कुछ नहीं कर सकती। भारत में संसद सर्वोच्च नहीं है, भारत में संसदीय संप्रभुता के सिद्धांत को नहीं अपनाया गया है। 246 ये कहता है कि संसद पूरे देश के बारे में कानून बनाएगी, लेकिन वही ये भी कहता है कि राज्य विधानमंडल भी कानून बनाएंगे। तो भाई भारतीय दृष्टिकोण असीमित या सर्वोच्च संसद की अवधारणा पर आधारित नहीं है। संसदीय संप्रभुता जो है ब्रिटेन में विधि के शासन के संदर्भ में अपनाई गई है और वहां विधि का शासन, कानून का शासन बहुत महत्वपूर्ण है। यहां भारत में संसदीय संप्रभुता और न्यायिक सर्वोच्चता के बीच में समन्वय किया गया है। भारत में सरकार के तीन अंगों में संसद अपने मामलों में सर्वोच्च है, लेकिन इतनी सर्वोच्च नहीं है कि वो न्यायपालिका से भी सर्वोच्च हो जाए। तो संसदीय संप्रभुता और न्यायिक सर्वोच्चता के बीच में एक नाजुक संतुलन बनाने की कोशिश हमारे संविधान के निर्माता कर रहे थे, लेकिन न्यायिक समीक्षा की शक्तियों को बढ़ने की वजह से ऐसा प्रतीत होने लगा है कि अगर संसद और न्यायपालिका के शक्तियों के संदर्भ में देखें तो न्यायपालिका संसद को अपनी न्यायिक समीक्षा की शक्तियों से प्रभावित कर सकती है। जैसे जो जुडिशियल अपॉइंटमेंट को लेकर जो कमीशन नेशनल लेवल पर बनाए जाने की बात थी, एनजेएसी जिसको आप कहते हैं, वहां पर हम देख सकते हैं। तो यहां पर मामला क्या है, अलग है। ब्रिटिश मॉडल जो है वो शक्तियों के एकीकरण पर स्थापित है। जो भारतीय मॉडल है वो शक्तियों के कठोर पृथक्करण पर तो नहीं, लेकिन शक्तियों के एक क्या है, एक लचीले पृथक्करण पर आधारित है। क्योंकि भारत के संविधान में जहां शक्तियों के पृथक्करण के प्रावधान हैं, वहां शक्तियों के एकीकरण के भी प्रावधान हैं। लेकिन जो ब्रिटेन ब्रिटिश दृष्टिकोण है वो ज्यादातर शक्तियों के एकीकरण पर आधारित है। सरकार के अंगों के बीच में संसद को सबसे ज्यादा शक्ति दे देना, ये दरअसल क्या है, शक्तियों का एकीकरण है। न्यायिक शक्तियां भी संसद के अधीन कर देना। और इस बात को आप ऐसे समझ सकते हैं कि 2005 में अलग से सर्वोच्च न्यायालय का कानून बनाना पड़ा, लेकिन उसके पहले ब्रिटेन में संसद की, संसद के वहां दो सदन हैं, House of Commons and House of Lords. House of Lords की एक जुडिशियल कमेटी ही वहां पर सर्वोच्च अपीलीय कोर्ट है। भारत में सर्वोच्च अपीलीय कोर्ट कौन है? सुप्रीम कोर्ट है। लेकिन वहां पर 2005 के पहले तक अगर हम जाएं तो वहां पर संसद की एक कमेटी का सर्वोच्च अपीलीय कोर्ट थी। फिर इसके साथ ही बच्चों, संविधान हमारे देश में न्यायालय की स्थापना करता है, तो इसलिए ये भी एक दोनों में फर्क है। न्यायिक समीक्षा की जो गुंजाइश है वो ब्रिटेन में केवल कार्यपालिका के कामों तक है, संविधान के संशोधनों तक वो विस्तारित नहीं हो सकती। भारत में न्यायिक समीक्षा की जो गुंजाइश है वो कार्यपालिका के कामों पर भी है, संसद और राज्य विधानसभाओं के कानूनों पर भी है, और सबसे बड़ी बात है वो संविधान संशोधनों पर भी है। और न्यायपालिक न्यायिक समीक्षा का दायरा भी बहुत विस्तृत है। न्यायिक समीक्षा का केवल कुछ निश्चित मापदंड नहीं है, आधारभूत ढांचे के मापदंड पर भी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। तो यहां पर क्या है कि न्यायिक समीक्षा जो है और इसके साथ ही आधारभूत ढांचे का सिद्धांत असंशोधनीयता की तरफ ले जाता है कि कुछ चीजें संसद संशोधित कर ही नहीं सकती। तो आधारभूत ढांचे के सिद्धांत ने भी संसदीय संप्रभुता को, संसदीयवाद को कमजोर किया है। क्यों? क्योंकि कुछ ऐसी चीजें हैं जो संसद के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के संशोधन की शक्ति से क्या है, बाहर हैं। इस समझ की जरूरत है। इस समझ के बगैर आप ias के क्वेश्चंस का जो की जो डिमांड है उस डिमांड को पूरा नहीं कर पाएंगे और इस पर एक इंटर रिलेशन क्या है बनता है। फिर इसके साथ ही क्या है, लेकिन क्या भारतीय दृष्टिकोण और ब्रिटिश दृष्टिकोण में सिर्फ अंतर ही है? नहीं। ब्रिटेन 2000 के दशक के बाद अमेरिका और भारत के प्रणालियों के ज्यादा करीब आ रहा है। दरअसल कुछ कुछ डाइवर्जिंग लाइंस हैं इंडिया और यूके के बीच में। वो डाइवर्जिंग लाइंस मैंने आपको बता दी, कुछ कन्वर्जिंग लाइंस भी हैं जहां पर दोनों देशों की प्रणालियां मिलती हुई दिख रही हैं। तो अब मेरे प्यारे बच्चों, यहां पर आप ये देखें कि कन्वर जो कन्वर्जिंग लाइंस हैं वो क्या-क्या हैं। यूनाइटेड किंगडम में पहले उच्चतम कोर्ट जो था वो हाउस ऑफ लॉर्ड्स की एक अपीलीय समिति थी, लेकिन 2009 के बाद भारत और अमेरिका की तरह ही यूनाइटेड किंगडम में एक सुप्रीम कोर्ट का गठन कर लिया गया। यूके में पहले शक्तियों के पृथक्करण का कोई स्थान नहीं था, लेकिन यूनाइटेड किंगडम भी अब शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत की तरफ जा रहा है। ये बातें किताबों से दूर हैं और इस पर यूपीएससी प्रश्न पूछ रही है। ठीक है, तो यहां ये पहले भी डाइवर्जिंग और कन्वर्जिंग वाला प्रश्न पूछा जा चुका है। तो नॉर्मली हम ये समझते हैं कि ब्रिटेन के पॉलिटिकल सिस्टम में कोई चेंज नहीं हुआ। नहीं, ब्रिटेन के पॉलिटिकल सिस्टम में चेंज हो रहा है और वो अब मान रहे हैं कि इंडिया और यूएस का जो सिस्टम है वो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि वहां पर separation of power explicit way में वर्क करता है और कम से कम जुडिशियल इंडिपेंडेंस के मामले में वर्क करता है। जुडिशियल इंडिपेंडेंस का पहले सवाल और इस सवाल का कनेक्शन देखिए कि जुडिशियल इंडिपेंडेंस के मामले में इसलिए करता है क्योंकि भारत में भी सुप्रीम कोर्ट अलग है और वहां अमेरिका में भी सुप्रीम कोर्ट अलग है और वो कार्यपालिका और विधायिका दोनों से अलग है। तो उन्होंने भी इस मॉडल को क्या है किया। इसके साथ ही स्कॉटलैंड है, नॉर्दर्न आयरलैंड है, वेल्स है, ये सब यूनाइटेड किंगडम के पार्ट है। यूनाइटेड किंगडम, तो ये सब क्या है, स्कॉटलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड, वेल्स, इनके मामले जो होते थे तो ये प्रिवी काउंसिल में जाते थे।
प्रिवी काउंसिल वहां पर मतलब ये प्रांतीय मामले थे, लेकिन ये ज्यूरिडिक्शन भी यूनाइटेड किंगडम के सुप्रीम कोर्ट को मेरे प्यारे बच्चों दे दिया गया है। तो इस तरह से भारतीय जो दृष्टिकोण है उस दृष्टिकोण की तरफ ब्रिटेन आता हुआ दिख रहा है। इसलिए लाइनें केवल क्या है, डाइवर्जिंग ही नहीं है, मतलब एक ऐसा लेंस नहीं है जहां पर किरणें केवल दूर फेंकी जा रही हैं, दरअसल लाइनें जो हैं वो कन्वर्ज भी कर रही हैं। ये बात आपको क्या है, इस लेवल पर आपको अपनी तैयारी को लेकर जाना है। फिर इसके साथ ही बच्चों यहां पर अगला सवाल है कि विधायी कार्यों के संचालन में व्यवस्था एवं निष्पक्षता को बनाए रखने में सर्वोत्तम लोकतांत्रिक परंपराओं को सुगम बनाने में राज्य विधायिकाओं के पीठासीन अधिकारियों की भूमिका की विवेचन कीजिए। जबरदस्त सवाल है और इस पर भी करंट की घटनाओं का एक बहुत ही गहरा प्रभाव है। इस, इस प्रश्न के भी कुछ कनेक्शन है। Discuss the role of presiding officers of state legislatures in maintaining order and impartiality in conducting legislative work and in facilitating best democratic practices. सवाल का पहला हिस्सा है राज्य विधायिका विधायिकाओं के पीठासीन अधिकारियों की भूमिका। राज्य विधायिका का मतलब क्या है बेटा? विधानसभा और विधान परिषद। और यहां पर पीठासीन अधिकारी, तो पीठासीन अधिकारी का मतलब यह मत समझना कि पीठ की तरफ आसीन होकर बैठा हुआ अधिकारी, तब गड़बड़ हो जाएगा इस बात को समझना। पीठासीन अधिकारी प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स, जो पीठ को हेड करता है, तो विधानसभा अध्यक्ष और सभापति की भूमिका के बारे में सवाल है। ये दरअसल विधानसभा के विधान परिषद के हेडमास्टर होते हैं और ये उनके स्कूल के जो सदस्य हैं उन सदस्यों को क्या है अनुशासन में लाते हैं, व्यवस्था बनाते हैं, किस मामले को एक्सेप्ट करना है, किस प्रस्ताव को एक्सेप्ट नहीं करना है, ये सारा निर्णय वो करते हैं। लेकिन अगर बच्चों को हेडमास्टर के निष्पक्षता पर यकीन खत्म हो जाए तो बच्चे हेडमास्टर के पास शिकायत ले जाने से कतराते कतराने लगेंगे, क्योंकि बच्चों को ये लगने लगा कि हेडमास्टर जो हमारे हैं वो कुछ बच्चों का पक्षपात कर रहे हैं। यही दुर्घटना भारत में हो रही है। कहां तो तय था चिरागा हर एक घर के लिए, कहां चिराग मैसर नहीं शहर के लिए। हमारे देश में अगर आप पिछले दो सालों में या इनफैक्ट 2016 15 15 से आप देखें तो अरुणाचल प्रदेश में स्पीकर की भूमिका को लेकर विवाद इतना बढ़ा कि सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़ा। इसके साथ ही अरुणाचल प्रदेश के विवाद के बाद जो मध्य प्रदेश के जो स्पीकर थे, उन्होंने मध्य प्रदेश के जो स्पीकर थे वो सदन में बहुमत के बहुमत सिद्ध करने के लिए जो एक जो सदन को, सत्र को उसकी दिशा में मोड़ने की जरूरत थी उसको उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। वहां भी मामला शिवराज सिंह चौहान उस मामले को सुप्रीम कोर्ट में लेकर गए। कर्नाटक के मामले में भी मामला स्पीकर की भूमिका पर इतना विवाद हुआ कि मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया। और महाराष्ट्र के मामले में तो आप इस पेपर के आने के दो दिन बाद महाराष्ट्र के मामले में चीफ जस्टिस को ये कहना पड़ा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को, सर्वोच्च न्यायालय के जजेस को ये कहना पड़ा कि आप कृपया दल बदल के मामले में अयोग्यता संबंधी जो याचिकाएं हैं उन याचिकाओं पर चार महीने की समय सीमा पूरी हो चुकी है और आप उसका निपटारा कर लीजिए। तो यहां अगर हम लोग देखें तो ये उसकी भूमिका पर लगातार विवाद हैं और उन विवादों को मैं छोड़ रहा हूं जो पश्चिम बंगाल में हुए और उन विवादों को मैं छोड़ रहा हूं जो राजस्थान में हुए। उन विवादों उन विवादों में भी स्पीकर की भूमिका है। राजस्थान में बहुजन समाज पार्टी के जितने भी विधायक थे उन विधायकों को राजस्थान की कांग्रेस में शामिल कर लिया गया और वहां पर विधानसभा अध्यक्ष के सामने दल बदल का यह मामला वहां पर है, लेकिन उस पर निर्णय नहीं आया। पश्चिम बंगाल में लोगों ने बीजेपी के सिंबल पर वोट, बीजेपी के सिंबल पर क्या है, चुनाव लड़ा और बीजेपी के सिंबल के बाद वो टीएमसी के साथ बैठ रहे हैं, उनके मामलों में भी अयोग्यता का निर्णय नहीं हो पाया है। और इसमें कोई भी राजनीतिक दल संसदीय प्रणाली के इस पतन के लिए, मतलब इस पतन को ठीक करने के लिए उसके भीतर कोई प्रेरणा नहीं दिखाई पड़ रही। तो ये मामला बहुत गंभीर है और ये decline of the parliamentary system की तरफ बताता है कि भारत में अभी तक राज्यपाल का पद बहुत विवादास्पद था, अब स्पीकर के पद पर भी बहुत से विवाद हो गए हैं। और स्पीकर से जो दो जरूरतें होती हैं कि स्पीकर जो है इंपार्शियल हो, स्पीकर इंपार्शियल हो और इंडिपेंडेंट हो, ये दोनों जो जरूरतें हैं इनको पूरा करना वर्तमान व्यवस्था में मुश्किल हो रहा है। तो पहले प्रश्न, इस प्रश्न का पहला हिस्सा है कि विधानसभा और विधान परिषद के अध्यक्ष और सभापति की भूमिका क्या होती है। व्यवस्थापक की भूमिका होती है, निरीक्षक की भूमिका होती है, जो सचिवालय होते हैं उनके उनके साथ प्रशासनिक भूमिका होती है और न्याय निर्णयकर्ता की भी भूमिका है। दरअसल विधा, विधानसभा में जो भी प्रस्ताव रखा जाएगा, जो भी संकल्प रखा जाएगा, जो भी चर्चा के लिए प्रश्न उठेंगे, उन प्रश्नों को व्यवस्थित और अनुशासनात्मक तरीके से स्वीकार करते हुए उस पर विधानसभा की कार्रवाई को आगे बढ़ाना, ये उनके ऊपर जिम्मेदारी जो व्यवस्थापक की भूमिका है। इसके साथ ही संसदीय समितियों में उनकी एक भूमिका होती है, निरीक्षक की भूमिका होती है, सचिवालय को लेकर उनकी एक भूमिका होती है जो प्रशासनिक भूमिका होती है, और इसके साथ ही दल बदल के मामलों में अयोग्यता के निर्णय के अयोग्यता के निर्णय को पीठासीन अधिकारियों के द्वारा ही तय किया जाता है। उसके बाद न्यायिक समीक्षा का, उसके बाद न्यायालय के हस्तक्षेप का स्कोप बनता है भारत में। तो यहां पर यह भूमिका है और यह भूमिका इतनी महत्वपूर्ण थी कि नेहरू जी ने एक बहुत शानदार बात कही। नेहरू जी ने कहा कि दरअसल किसी राष्ट्र की जो स्वतंत्रता को अगर आप देखना चाहते हैं तो आप वहां पर राष्ट्र की स्वतंत्रता को और मुक्ति के प्रतीक के रूप में आप प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स की स्वतंत्रता को देख लीजिए। ये जो संसद है, जो विधानसभाएं हैं, ये लोकतंत्र के क्या है, सबसे बड़े प्रातिनिधिक मंच हैं। और इन मंचों पर काम, जो इन मंचों के पीठासीन अधिकारियों की स्वतंत्रता दरअसल राष्ट्र की स्वतंत्रता और मुक्ति का प्रतीक है। कितनी बड़ी बात वे कह रहे थे। कुछ लोग ये कहते हैं कि ये सदन की अंतश्चेतना है, कुछ लोग ये कहते हैं कि ये सदन में संरक्षक हैं, गार्जियन हैं ये। और मॉरिस जोन्स साहब ने कहा था, मॉरिस जोन्स भारत की राजनीति के महान विद्वान, अध्ययन करने वाले महान विद्वानों में से एक, उन्होंने कहा था कि अध्यक्ष पदधारी व्यक्ति के लिए यह आवश्यक है कि वह निष्पक्षता पूर्वक आचरण करे और उसकी निष्पक्षता पर लोगों को विश्वास हो। तो भूमिकाएं आप यहां से स्पष्ट करेंगे और उस भूमिका के बाद का अगला सवाल है व्यवस्था और निष्पक्षता को बनाए रखने में। तो मैं यहां पर बच्चों इस बात को डिस्कस हम लोग कर सकते हैं कि पीठासीन अधिकारियों की भूमिका पिछले कुछ वर्षों में, पिछले कुछ दशकों में बढ़ी है। मतलब जो आजादी के बाद उनको भूमिका दी गई थी उसकी तुलना में भूमिकाएं बढ़ी हैं और इन भूमिकाओं पर विवाद भी बढ़े हैं। भूमिका क्या बढ़ी है? दल बदल आधारित जो अयोग्यता के मामले हैं उनमें न्याय निर्णयन करने की शक्ति बावनवां संशोधन 1985 के द्वारा दसवीं अनुसूची जोड़ते हुए ये पीठासीन अधिकारियों को दी गई। ये भूमिका तो पहले नहीं थी। दूसरी बात यह है कि विधायकों के त्यागपत्र के मामले में अगर कोई विधायक त्यागपत्र देता है तो विधानसभा अध्यक्ष को देगा या फिर विधान परिषद में सभापति को देगा। यहां पर जो विधानसभा अध्यक्ष और सभापति हैं उनको कुछ विवेकाधीन शक्तियां प्राप्त हो जाती हैं और यह तैंतीसवां संशोधन 1974 के द्वारा अनुच्छेद 190 में जोड़ा गया। तो पीठासीन अधिकारियों की भूमिका दसवीं अनुसूची के दलबदल के दलबदल के अयोग्यता संबंधी प्रावधानों में और इसके साथ ही अनुच्छेद 190 के संदर्भ में है। यहां पर विधायकों के त्यागपत्र के संदर्भ में है। भूमिकाओं पर जो विवाद बढ़े हैं वो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, मणिपुर, राजस्थान, पश्चिम बंगाल में बढ़े हैं। महाराष्ट्र का तो अभी सब चल ही रहा है। महाराष्ट्र में जो दल बदल के आरोप हैं और जो वहां के स्पीकर हैं उनके ऊपर ये दबाव सुप्रीम कोर्ट ने बनाया है कि आप ट्रिब्यूनल हैं और ट्रिब्यूनल होने के नाते जब आप विधानसभा के अध्यक्ष होने के कारण जब आप विधायकों की अयोग्यता पर निर्णय करते हैं तो विधानसभा अध्यक्ष जो होता है वो ट्रिब्यूनल की तरह हो जाता है। और जिस, इस देश में जितने भी ट्रिब्यूनल हैं, न्याय अधिकरण हैं, उस पर सुप्रीम कोर्ट का प्राधिकार है, इसलिए आपको हमारे आदेशों को मानना पड़ेगा। तो ये बात कही जा रही है। यहां पर बच्चों एक तो ये बात क्या है आपको समझना है कि इसमें मुद्दे क्या है। विधानसभा अध्यक्ष की भूमिका पर सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय की हो तो होलोहन वाद आया उन्नीस सौ तिरानवे में। इस वाद की सबसे बड़ी बात यह है कि दल बदल की, इसने यह कहा कि दल बदल के मामलों की न्यायिक समीक्षा क्या है हो सकती है। तो दल बदल की न्यायिक समीक्षा की जो बात है, ये बात क्या है यहां पर कही गई। तो एक तो आप इस बात को जान लें। और यहां पर स्पीकर के बारे में यह तो नहीं माना गया कि स्पीकर जो है वो इंपार्शियल नहीं होगा, बायस्ड होगा, लेकिन यह बात आपको ध्यान में रखना है कि स्पीकर के संदर्भ में यहां पर कुछ आशंकाएं व्यक्त की गई जो बाद में सही हुई। अरुणाचल प्रदेश का एक बहुत ही महत्व, बहुत ही चर्चित केस हुआ नाबाम रेबिया बनाम डिप्टी स्पीकर 2016 का, उसमें भी स्पीकर या डिप्टी स्पीकर की भूमिका पर सवाल खड़े हुए और इस पर सुप्रीम कोर्ट ने जो विवेकाधीन शक्तियां हैं राज्यपाल और डिप्टी स्पीकर के संदर्भ में महत्वपूर्ण बातें कही। फिर इसके साथ ही बच्चों श्रीनाथ बाला साहब बनाम माननीय स्पीकर 2017 में कर्नाटक में विवाद हुआ और शिवराज सिंह चौहान बनाम स्पीकर मध्य प्रदेश 2020 में विवाद हुआ। इन विवादों को मैं इसलिए बता रहा हूं कि ताकि आप समझ सकें कि ये जो प्रश्न आया है, इस प्रश्नों इस प्रश्न के पीछे दरअसल एक बैकग्राउंड है जिसको आपको जानना जरूरी है। अब यहां पर मूल मुद्दे पर आते हैं कि भूमिकाओं पर विवाद क्यों बढ़े और क्यों निष्पक्षता बहुत जरूरी है। दरअसल विधायी कार्यों के संचालन में क्यों निष्पक्षता बहुत जरूरी है, तीन बातों को ध्यान में रखिए। अगर मान लीजिए किसी विधानसभा अध्यक्ष के बारे में यह यकीन नहीं है विधायकों को कि वो दल बदल के मामले में अपने एक राजनीतिक पार्टी के सदस्य के रूप में सोचेंगे या वो विधानसभा के एक निष्पक्ष पीठासीन अधिकारी के बारे में सोचेंगे, तो वहां पर सरकारों के बने रहने या एक सरकार के जगह पर दूसरे सरकार के आने पर सवाल खड़े हो जाएंगे। तो दल बदल के अयोग्यता के मामले में जो स्पीकर हैं वो स्पीकर ट्रिब्यूनल की तरह काम करते हैं, लेकिन इस मामले में दो तीन बड़ी दिक्कतें हैं। पहला कि विधानसभा अध्यक्ष जो हैं यहां पर एक राजनीतिक दल के सदस्य के रूप में काम करते हैं, वो एक निष्पक्ष व्यक्ति के रूप में कार्य नहीं करते।
ठीक है, ये हुआ। दूसरी बात है कि कोई समय सीमा नहीं तय की गई है। हमारे संविधान में जो दल बदल संबंधी प्रावधान, दल बदल को रोकने संबंधी जो प्रावधान बावनवें संविधान संशोधन 1985 से जोड़े गए, उसमें कोई समय सीमा नहीं है। महाराष्ट्र में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चार महीने में कर दीजिए, वो भी टाइम क्या क्रॉस होने वाली है। और यही महाराष्ट्र है जिसमें सरकार को एक तरह से सपोर्ट करने के लिए बारह ऐसे विधायक थे जिनको जिनको विधान जिनको विधानसभा से क्या है, विधानसभा से निलंबित कर दिया गया। तो यहां पर यह भी क्या है, जो स्पीकर के निष्पक्षता पर एक सवाल खड़ा करने वाला निर्णय था जिस पर काफी खासा विवाद हुआ। दूसरी बात है कि विधायकों के त्यागपत्र के मामले में अनुच्छेद 190 के तहत विधानसभा अध्यक्ष को कुछ विवेकाधीन शक्तियां प्राप्त हो जाती हैं। विधायक विधानसभा अध्यक्ष को इस्तीफा सौंपते हैं। मान लीजिए कि किस बारह विधायकों ने विधानसभा अध्यक्ष को इस्तीफा सौंप दिया और विधानसभा अध्यक्ष को इस्तीफा सौंपने के बाद विधानसभा अध्यक्ष ने दस दिन के लिए सदन की कार्यवाही को स्थगन कर दिया। अगर वो बारह विधायक किसी ऐसे राजनीतिक दल से हैं जिनका इस्तीफा स्वीकार किए जाने पर सरकार अल्पमत में आ जाती, तो ऐसी स्थिति में सरकार के गिरने और नई सरकार के बनने की संभावना हुई। यहां पर विधानसभा अध्यक्ष ने क्या किया कि उस इस्तीफे को इस इस्तीफे को लेने के बजाय या उस पर निर्णय करने के बजाय कार्यवाही को क्या है, सदन को निलंबित कर दिया। और यह मामला मध्य प्रदेश का था जिसमें सिंधिया जी की जब बगावत हुई थी उसके कॉन्टेक्स्ट में था। इसमें स्पीकर को राज्यपाल ने कहा, स्पीकर को राज्यपाल ने कहा कि आप फ्लोर टेस्ट करवाइए, आप जो फ्लोर सदन पर, सदन के मंच पर बहुमत का परीक्षण होना जरूरी है, लेकिन ऐसा नहीं करवाया गया और इसीलिए इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया और सुप्रीम कोर्ट ने कर्नाटक के और मध्य प्रदेश के डीजीपी को जिम्मेदारी दी थी कि पूरी वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ ही क्या है, सदन में बहुमत का परीक्षण होना चाहिए। ये जो मामला था, इस मामले में संवैधानिक पेच क्या है? इस मामले में संवैधानिक पेच ये है कि अनुच्छेद 190 स्पीकर को यह अधिकार देता है कि वे चाहें तो इस्तीफा स्वीकार करें या अस्वीकार कर सकते हैं। अस्वीकार करने के दो आधार हैं। अगर उनको लगता है कि विधायक ने इस्तीफा स्वैच्छिकता के आधार पर नहीं दिया है, अगर उनको लगता है कि विधायक का इस्तीफा असली नहीं है, तो स्वैच्छिकता वॉलेंट्री होने और इसके साथ ही जेन्युइन होने के आधार पर विधानसभा अध्यक्ष के पास ये शक्तियां हैं कि वो किसी भी इस्तीफे को अस्वीकार कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए इस्तीफा अस्वीकार नहीं किया तो सदस्य बना हुआ है, और सदस्य बना हुआ है और वो दल दल बदल दल विरोधी कार्रवाइयों में संलिप्त पाया जाता है, तो ऐसी स्थिति में दल बदल के आधार पर अयोग्य हो जाएगा, और दल बदल के आधार पर अयोग्य हो जाएगा तो सदन की संख्या कम हो जाएगी और कम संख्या में बहुमत का आंकड़ा भी नीचे आ जाएगा। तो ये बातें यहां पर है। सदन के संचालन में भी बहुत सारी निष्पक्षता के सवाल क्या उठ रहे हैं। ध्यानाकर्षण प्रस्ताव को भी हरियाणा में कुछ दिनों पहले अल्प सूचना चर्चा में बदल दिया विधानसभा अध्यक्ष ने, और उस पर एक मंत्री ने क्या है इस पर बहुत असहमति क्या है व्यक्त की। तो भूमिकाओं पर जो विवाद है उसके संदर्भ में इस प्रश्न के महत्व को आप देखिए। अब यहां पर इसके साथ ही और यहां आप देखेंगे कि कोई भी राजनीतिक दल स्पीकर की गरिमा को बनाए जाने के लिए गंभीर प्रयास नहीं कर रहा है। वो दूर की जो बात है कि इससे संसदीय प्रणाली का पतन हो रहा है और स्पीकर को एक पक्षपाती व्यक्ति के रूप में देखा जाना सदन के संचालन में एक बहुत बड़ी समस्या क्या है उत्पन्न कर देगा। इस बात को आपको बताना पड़ेगा। तो इसका तरीका क्या है? पीठासीन अधिकारियों की भूमिका को निष्पक्ष और स्वतंत्र बनाए रखने के लिए हमारा संविधान प्राकल्पना करता है कि वो दलगत राजनीति से ऊपर रहें, लेकिन हमारा संविधान ब्रिटेन के संविधान पर नहीं जाता, जहां पर जैसे ही कोई स्पीकर होता है उसको अपने राजनीतिक दल की सदस्यता को त्याग करना पड़ता है। हमारा संविधान एकदा स्पीकर सदैव speaker, once speaker always speaker वाले सिद्धांत को भी नहीं अपनाता। लेकिन कई लोगों का सुझाव है कि जैसे ही कोई व्यक्ति स्पीकर बने वो केवल सदन के भीतर ही नहीं, सदन के बाहर भी दलगत राजनीति से अपने आप को क्या है उठा ले जाए। समय सीमा तय किया जाए, जैसे दल बदल के मामलों में समय सीमा तय किया जाए, और इसके साथ ही जो इस्तीफे के मामले हैं उसमें इस्तीफा स्वीकार करने में भी समय सीमा तय किया जाए। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि हमें कुछ सर्वोत्तम प्रक्रियाओं का पालन करना चाहिए, और सर्वोत्तम प्रक्रिया का पालन करने में हम ये कह सकते हैं कि हम ब्रिटिश प्रणाली को अपना सकते हैं कि ब्रिटिश प्रणाली में क्या है कि जैसे ही कोई स्पीकर होता है उसको दलवादी या दल आधारित जो राजनीति है उससे ऊपर उठने के लिए उसको अपने दल से इस्तीफा देना पड़ता है। तो यहां पर इससे सदन के संचालन में एक बहुत अच्छा क्या है, एक बहुत अच्छा एक आधार क्या है मिलेगा। तो ये मैंने पहले पांच प्रश्न का चर्चा का डिस्कशन किया। एक डिस्कशन मैं इस पेपर पर और करूंगा, बाकी बचे हुए प्रश्नों का बहुत बहुत धन्यवाद।